तो आप लोग को भी पता होगा ना, लोकी के एपिसोड में रवना लोकी को गायब कर देती थी मोबियस की तरह, और यहाँ पे फैंस को लगता था क्या लोकी भी हमेशा के लिए डिलीट हो गया। लेकिन फिर अचानक उसी के पोस्ट क्रेडिट सीन में दिखाया जाता था कि लोकी वॉइड में है और उसके सामने बाकी लोकीज भी है। तब फैंस की एक्साइटमेंट आगे के नए एपिसोड के लिए काफ़ी बढ़ जाती थी। लेकिन वही दोस्तों, मून नाइट के जो एपिसोड फोर आया है उसे देख के हो सकता है ये जो एक्साइटमेंट है ये लोकी के उस सीन से भी ज़्यादा हो गई है, क्योंकि यहाँ पे ऑडियंस को सोचने में मजबूर कर दिया गया क्या सच है और क्या रियलिटी है। और यहाँ पे दोस्तों हम लोग को एक तीसरी पर्सनालिटी का भी हिंट देखने को मिला था, जो कि और कोई नहीं बल्कि जेक है। लेकिन यहाँ पे वो भी एक ताबूत में बंद था, लेकिन वो ताबूत खोलने की कोशिश भी करा था, लेकिन ना तो मार्क को कुछ पड़ी थी ना ही स्टीवन को, वो लोग तो अपना भाग रहे थे बस वहाँ से। लेकिन इन सब के अलावा एंड में हम लोग को एक इजिप्शियन गॉड दिखाई दी है, उसे देख के डरने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो गॉड है चाइल्ड बर्थ और फर्टिलिटी की। लेकिन आज के इस वीडियो में हम लोग समझेंगे कि मून नाइट के पांचवें एपिसोड में हम लोग को क्या नया देखने को मिलने वाला है और जानेंगे कई राज के बारे में। तो दोस्तों कंप्लीट वीडियो को स्टार्ट करने से पहले कर दीजिए वीडियो को लाइक और कमेंट करके बताइए कि मून नाइट के आखिरी एपिसोड में, यानी जो फाइनल एपिसोड आएगा बाद में एपिसोड फाइव के बाद, तो आप उसमें कौन से सुपर हीरो का केमियो देखना चाहते हैं। साथ ही साथ जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी ComicBoK Talks फैमिली का हिस्सा बन जाइए। तो दोस्तों हम लोग शुरुआत करते हैं बिल्कुल नई अपडेट से। सबसे पहले दोस्तों हम लोग इस गॉड के बारे में बात कर लेते हैं। इनका नाम है टावरेट। अब दोस्तों यहाँ पे ये कोई इविल गॉड नहीं है, बल्कि एक तरीके से मार्क या फिर क्या स्टीवन की हेल्प ही करने आई हैं खुशू की तरफ से। अब दोस्तों ये जो भी सीन चल रहे होंगे वो मेरे हिसाब से ये सब मार्क के माइंड में चल रहे होंगे, क्योंकि जब हैरो ने उसे गोली मारी तो मुझे नहीं लगता कि वो मर गया होगा, लेकिन हाँ मरने की हालत में चला गया है, यानी कि अगर उसकी बॉडी वैसे कुछ और समय तक रही तो चल बसेगा, लेकिन उसके दिमाग को जिंदा रखने के लिए कुछ इंगेजिंग चीज़ ज़रूरी है। तो हो सकता है ये जो गॉडेस टावरेट है ये उसके दिमाग में ये सिनेरियो क्रिएट की हो जहां मार्क अपनी पर्सनालिटी और बाकी जितने भी विलन है या फिर उसका जो सपोर्टिव है जैसे कि लाला, उनको अलग-अलग रूप में देख रहा हो। लेकिन दोस्तों मज़े की बात यह है, चाहे हम लोग बात करें मार्क की या फिर स्टीवन की, उनको जेक के बारे में हल्का सा भी नहीं पता है कि उनकी एक तीसरी पर्सनालिटी भी है जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग है और अभी तक रिवील नहीं हुआ है। यहाँ पे marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स में हो सकता है टावरेट के पास कुछ और भी स्पेशल पावर हो, जैसे कि वो हो सकता है गॉड ऑफ हीलिंग भी हो, यानी कि वो मार्क को ठीक कर सकती हैं और उसकी बॉडी को वापस से पहले जैसा बना सकती है ताकि वो कोंशु को जाके बचा सके। क्योंकि यहाँ पे टावरेट भी जानती हैं कि यहाँ पे अगर आमिट आज़ाद हो गई तो कितनी बड़ी मुसीबत आ सकती है। तो यहाँ पे हो सकता है वो, वो कोंशु के सपोर्ट में हो और मार्क और स्टीवन की हेल्प करने की कोशिश कर रही हूँ। लेकिन जिस तरह मार्क और स्टीवन भैया डरे हैं वो तो जाहिर सी बात है कोई भी देख कैसे डर सकता है। लेकिन इन सब के अलावा अगर हम लोग बात करें जेक की, तो क्या आप लोग को पता है यहाँ पे सुनने में आ रहा था कि जेक का इन्वॉल्वमेंट तो एपिसोड वन से ही हो गया था। जी हाँ दोस्तों, आप लोग ने बिल्कुल सही सुना। यहाँ पे आप लोग को याद होगा स्टीवन की एक डेट होने वाली थी, लेकिन पता चला कि दो दिन गुजर गए हैं और संडे तो कब का आ गया है। लेकिन दोस्तों वो डेट मार्क ने तय की थी एक लड़की के साथ, ऐसा नहीं हो सकता दोस्तों, क्योंकि लोगों को कहना है कि मार्क अपनी वाइफ लैला को कभी धोखा नहीं देगा और स्टीवन को परेशान करने के लिए ऐसे डेट नहीं तय करेगा। तो मेरे हिसाब से ये वही थर्ड पर्सनालिटी जेक है जो कि स्टीवन और मार्क दोनों को परेशान करने के लिए ये सब कर रही थी ताकि उनका ध्यान मिशन से थोड़ा बटा सके। लेकिन इन सब के अलावा जेक की क्या मोटिव है? तो दोस्तों अगर हम लोग कॉमिक बुक की बात करें तो जेक असल में कैब ड्राइवर है जो कि यहाँ पे अंडरवर्ल्ड की खबरों पे नज़र रखता है ताकि आगे जाके वो यहाँ पे मार्क या फिर स्टीवन की हेल्प कर सके कि जब वो लोग मून नाइट बनेंगे तो यहाँ पे उसे कैसे रोकेंगे। हालांकि यहाँ पे स्टीवन मिस्टर नाइट है और मार्क moon knight है, लेकिन अगर कभी जेक कोई सूट पहनता है जो कि कोंशु ने दिया है तो उसका अपीयरेंस कैसा होगा ये अभी तक रिवील नहीं हुआ, क्योंकि हालांकि यहाँ पे marvel स्टूडियोज़ की एक इमेज बहुत क्लियरली एक चीज़ इंडिकेट भी कर रही है। अगर आप लोग उस इमेज को ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे हम लोग को बगल में moon knight भी दिखाई दे रहा है, उसके बगल में मिस्टर नाइट भी है, लेकिन बीच में जो बंदा हुडी पहना हुआ है वही असल में जेक है। यानी कि जेक को कोई भी सूट की ज़रूरत नहीं है, वो अपना काम ऐसे करता है और वो कोंशु के अगेंस्ट भी हो सकता है। यहाँ पे एक वियर्ड सी फैन थ्योरी आ रही है जो कि ऑडियंस को काफ़ी अजीब लग सकती है, और उस थ्योरी के अकॉर्डिंग यहाँ पे जेक वो ऐसा बंदा है जो कि कोंशु की नहीं बल्कि आमिट की तरफ है और उसे आज़ाद करना चाहता है। यानी दोस्तों यहाँ पे अगर ऐसा कुछ सीन हो जाएगा तो चीज़ें कितनी ज़्यादा इधर की उधर हो सकती है। यानी कि दो पर्सनालिटी जो है वो कोंशु को सपोर्ट करने की कोशिश कर रही है, लेकिन जो तीसरी सबसे खतरनाक पर्सनालिटी है जिसके बारे में अभी तक रिवील भी नहीं हुआ है वो यहाँ पे कोंशु के अगेंस्ट है और नहीं चाहते कि अब मार्क और स्टीवन जाके कोंशु को आज़ाद करें। और यहाँ पे नोटिस करने वाली बात यह कि जब हैरो ने लैला को सच्चाई बताई थी कि यहाँ पे जो मार्क है वही उसके पापा को ख़त्म किया है, तो यहाँ पे लैला को पहले यकीन नहीं हुआ, लेकिन वो जाके मार्क से बात करती है तो यहाँ पे मार्क दुनिया भर की सब कसम खा के बैठता है कि वो उसने नहीं किया बल्कि उसके एक साथी ने किया है। तो क्या पता वो जो साथी हो वो जेक ही हो। यानी दोस्तों अभी तक मार्क को भी नहीं पता कि उसके अंदर जो तीसरी पर्सनालिटी है वो ना जाने क्या क्या कांड करके बैठी हुई है। लेकिन इन सब के अलावा अगर जेक बाहर आ जाता है ये देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा कि मार्क और स्टीवन का क्या रिएक्शन होता है, क्योंकि दोस्तों जहाँ तक हम लोग को लग रहा है, चाहे हम लोग कॉमिक बुक की बात कर लें या फिर सिनेमैटिक यूनिवर्स की, मार्क, स्टीवन, जेक तीनों की बॉडी एक ही है, बस पर्सनालिटी अलग है। तो यहाँ पे जो हम लोग को अलग मार्क और स्टीवन दिखाई दे रहे हैं वो सिर्फ उसके दिमाग में चल रहा होगा और बाकी जो तीन एपिसोड में हम लोग देख के बैठे हुए हैं वही रियलिटी हो सकती है। लेकिन इन सब के अलावा यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि एक और टीजर ट्रेलर आया था बहुत पहले, शायद एपिसोड फोर से भी। वहाँ पे हम लोग को ये पता चला था कि कैसे हो सकता है आगे जाके जो मार्क है वो कोंशु को आज़ाद कर देगा। लेकिन उस इमेज के अगर आप लोग जस्ट पीछे देखेंगे तो हम लोग को बाकी गॉड्स भी दिखाई दे रहे हैं। और अगर हम लोग बात करें एपिसोड फोर के स्टार्टिंग की तो यहाँ पे जो अवतार था जो कि कोंशु की मूर्ति को रख रहा था, उसके बगल में भी हम लोग को और गॉड्स दिखाई दिए थे। यानी दोस्तों मून नाइट के पांचवें या छठवें एपिसोड में वो समय आ जाएगा जब कोंशु के साथ हम लोग को बाकी इजिप्शियन गॉड्स भी आज़ाद होते हुए नजर आएंगे। और यहाँ पे जब वो आज़ाद हो जाएंगे तो क्या वो अपने अवतार के पास जाके उनको उनकी ताकत वापस दे देंगे, ये तो आने वाले वक्त बताएगा। फिर जो बाकी अवतार है वो मून नाइट के साथ मिलके हो सकता है वो हैरो को डिफीट करने की कोशिश करे, जो कि आमिट को बहुत पहले ही से आज़ाद करके बैठा हुआ हो। क्योंकि दोस्तों हम लोग को पता है कि उन लोग को वो मूर्ति मिल गई है जिसमें आमिट अभी कैद है। लेकिन इन सब के अलावा चलिए बात कर लेते हैं कुछ स्पेशल केमियो की। आप लोग को पता होगा जब मून नाइट की फिल्मिंग हो रही थी तो वहाँ पे हम लोग को मार्क रफेलो भी दिखाई दिए थे और कहा तो ये जा रहा था कि मून नाइट के एक एपिसोड में हम लोग को हल्क का भी केमियो देखने को मिलेगा। लेकिन क्या वो प्रोफेसर हल्क होंगे या फिर डॉक्टर ब्रूस बैनर, क्योंकि ये क्लियरली मेंशन नहीं हुआ। क्योंकि मार्क रफेलो की फोटो देख के ऑडियंस ये इमेजिन करने लगी कि हाँ हल्क का केमियो हो सकता है। लेकिन इन सब के अलावा एक और सुपर हीरो है जो कि मून नाइट में हम लोग को दिखाई दे सकता है और जो ऑलरेडी अपीयर हुआ है इटर्नल्स के पोस्ट क्रेडिट सीन में। मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे ब्लेड की, क्योंकि दोस्तों अकॉर्डिंग टू थ्योरी यहाँ पे एक और गॉड आज़ाद होने वाला है जो कि लोगों का खून पीता है। और दोस्तों इसी तरीके से वैम्पायर्स की शुरुआत हो रही है और यहाँ पे हो सकता है यहाँ पे ब्लेड का अपीयरेंस हो जाए एपिसोड के एंड में उस गॉड को रोकने के लिए। क्योंकि दोस्तों जहाँ तक हम लोग को पता है कि यहाँ पे ब्लेड की मूवी अनाउंस हो गई है तो ऑडियंस को उसके बारे में बहुत पहले से तो पता है, लेकिन अभी उतनी हाइप क्रिएट नहीं हुई है। तो ब्लेड को आने वाले कुछ टीवी सीरीज में दिखा दिया जाए तो मजा आ जाएगा। अगर हम लोग बात करें डेयरडेविल की तो सुनने में आ रहा था उसका केमियो हो सकता है, लेकिन बाद में पता चला वो तो she Hulk की टीवी सीरीज में अपीयर हो रहा है। लेकिन दोस्तों मैं तो उम्मीद कर रहा हूँ कि जेक असली विलन ना हो, नहीं तो इन लोग की जो तीन पर्सनालिटी है उनका एक साथ होना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। लेकिन आप लोग तो जानते हैं, चाहे हम लोग बात करें marvel के टीवी सीरीज की या फिर मूवी की, ये लोग की story line exactly comic accurate नहीं होती है, ताकि ऑडियंस को कुछ नया सरप्राइज देखने को मिले। दोस्तों ये थी एक अमेजिंग अपडेट जो कि रिलेटेड थी मून नाइट के पांचवें एपिसोड से। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वैसे आपकी क्या व्यूज़ इस पर्टिकुलर टॉपिक पे अपनी व्यू जरूर कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आप ऐसे सुपर हीरो कंटेंट एंजॉय करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी सुपर हीरो फैमिली का हिस्सा बन जाएगा।